Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपके साथ पांच ऐसी चीज़ों के बारे में बात करने वाला हूं जो कि अगर आप रात को पानी में भिगोकर सुबह सुबह नहार मुंह खाना शुरू कर दें तो करीब 900 तरह की अलग अलग बीमारियों से आप बचे रहेंगे और कभी आपके अंदर बुढ़ापा नहीं आएगा। अब बुढ़ापा नहीं आएगा का मतलब ये नहीं है दोस्तों कि आपकी उम्र ही नहीं बढ़ेगी। ऑफ कोर्स आपकी उम्र बढ़ेगी, लेकिन दो तरीके से इसमें आपको फ़ायदा होगा। पहला फ़ायदा यह होगा कि उम्र बढ़ने के कारण बॉडी के अंदर जो चेंजेस आने लगते हैं, जो कमियां आने लगती हैं, ये प्रोसेस स्लो डाउन हो जाएगा। और दूसरा फ़ायदा आपको ये होगा कि बुढ़ापा आते आते बॉडी में जो अलग अलग तरह की बीमारियां घर कर लेती हैं, इनसे आप बचे रहेंगे। यानी इन शॉर्ट अगर मैं आपसे कहूं तो आपके अंदर होने वाले नेचुरल एजिंग प्रोसेस को ये चीज़ें स्लो डाउन कर देंगी, जिससे आप ज़्यादा लंबे समय तक जवान बने रहेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, इस वीडियो में आप ये तो जानेंगे ही कि ये पांच आइटम्स आपके लिए क्यों फ़ायदेमंद हैं, साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इनको भिगो कर खाने के पीछे क्या साइंस होती है और इनको भिगो कर खाने से आपको कौन-कौन से एडिशनल बेनिफिट्स मिलते हैं या क्या फ़ायदा होता है इनको भिगो कर खाने का। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले आइटम से, जो कि है पॉपी सीड्स यानी कि खसखस। दोस्तों, खसखस के ये छोटे-छोटे दाने विटामिन्स और मिनरल्स से भरे हुए होते हैं। इनके अंदर calcium, magnesium, phosphorus, zinc, healthy fats, carbohydrates, fibre और प्रोटीन सभी कुछ होता है। खसखस को रेगुलरली लेने से ये आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है, हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करता है और ओवरऑल हेल्थ को भी आपकी अच्छी बनाए रखता है। पॉपी सीड्स डाइजेशन को भी इम्प्रूव करते हैं, स्किन को भी हेल्दी और सॉफ्ट और रिंकल फ्री बनाए रखते हैं और इसके अंदर पेन रिलीविंग प्रॉपर्टीज भी होती हैं, जिससे उम्र बढ़ने के साथ साथ तरह तरह के दर्द वगैरह जो बॉडी में होने लगते हैं, इनमें आराम मिलता है। इसका इस्तेमाल करने के लिए रात को एक टीस्पून खसखस आप पानी में भिगोकर रख दीजिए और सुबह नाश्ते में पीस कर इसको दूध में मिला के इसको पी लीजिए। रेगुलरली इस तरह से खसखस का इस्तेमाल करने से आपको अपनी सेहत में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट नज़र आएगा। खसखस की तासीर दोस्तों ठंडी होती है, इसलिए गर्मी में इसको लेना जो है वो बेस्ट होता है। वैसे सर्दियों में भी आप इसको ले सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको सर्दियों में लेते हैं तो इसमें इसकी जो डोज है वो थोड़ी कम कर दीजिए या फिर इसके साथ कुछ ऐसी चीज़ें आप मिला लीजिए जिनकी तासीर गर्म होती है, जैसे कि अखरोट या बादाम वगैरह, तो उससे जो इसकी तासीर है वो न्यूट्रलाइज हो जाएगी और सर्दी में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। दूसरी चीज़ है किशमिश। किशमिश में आयरन और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी में नया खून बनाते हैं और हमारे पेट को भी ये साफ़ करती है। दोस्तों, किशमिश के अंदर विटामिन ए भी बहुत ज़्यादा होता है जो कि हमारी आंखों की रोशनी को बढ़ाता है। इसमें पोटेशियम भी होता है जो कि ब्लड प्रेशर को बढ़ने से रोकता है और इसमें कैल्शियम भी होता है जो कि हड्डियों को मजबूत बनाता है।
दोस्तों, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे ये सभी प्रॉब्लम्स हमारे अंदर पैदा होना बहुत ही आम बात होती है। इसलिए ख़ास करके बढ़ती उम्र में किशमिश को रात को भिगो कर खाना बहुत ही ज़्यादा मुफीद होता है। रोज़ाना करीब एक टेबल स्पून के बराबर किशमिश इस तरीके से रात को पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट चबा चबा कर अगर आप खा लेते हैं या फिर अपने ओट्स में, दलिए में या दूध में डालकर इसको पी लेते हैं तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। किशमिश के बाद तीसरे नंबर पर आते हैं दोस्तों फ्लैक्स सीड्स यानी कि अलसी के बीज। अलसी के बीजों में भी बहुत सारा प्रोटीन होता है, बहुत सारा फाइबर होता है और इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड नाम के कुछ बहुत ही हेल्दी फैट्स भी होते हैं। इसको खाने से यानी अलसी को खाने से आपकी बॉडी में कैंसर होने का रिस्क बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। आपको वेट मेंटेन रखने के लिए भी ये हेल्पफुल होते हैं और कोलेस्ट्रॉल को और ब्लड प्रेशर को बढ़ने से भी रोकते हैं। इसलिए बढ़ती उम्र में आपको फ्लैक्स सीड्स भी अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कर लेने चाहिए। लेकिन फ्लैक्स सीड्स जब भी आप लें दोस्तों तो इसको हमेशा ड्राई रोस्ट करके ही इस्तेमाल करना चाहिए। ड्राई रोस्ट का मतलब ये होता है कि अलसी के बीजों को आप पहले तवे पे डाल दें और हल्की आंच पे इसको थोड़ा सा भून लें। इसके अलावा इन बीजों को खाने से पहले कूट लेना या पाउडर बना लेना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इन बीजों की जो आउटर लेयर होती है ये बहुत ज़्यादा हार्ड होती है और हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, पेट होता है, वो इनको डाइजेस्ट नहीं कर पाता है। इसलिए अलसी के बीजों को यूज़ करने का सही तरीका जो है दोस्तों वो ये कि एक टेबल स्पून फ्लैक्सीड आप ले लें, पहले इसको भून लें तवे पे और फिर मोटा मोटा कूट लें या फिर मिक्सी में इसको पीस लें और इसके बाद रात भर पानी में भिगो के इसको रखें और सुबह सुबह जो है दही में मिला के या दूध में या ओट्स में या दलिया में मिला के इसको आप खा लें। दोस्तों, अलसी की तासीर गर्म होती है, इसलिए गर्मियों में अगर आप इसे लेते हैं तो कम क्वांटिटी में लें या फिर बिल्कुल ना लें। हाँ, सर्दियों में इसको आप जितना चाहें उतना आराम से बिना किसी दिक्कत के इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा आज का सेकंड लास्ट आइटम है बादाम। बादाम दुनिया भर में दोस्तों बहुत ही कॉमनली खाए जाने वाला ड्राई फ्रूट है। बादाम में प्रोटीन होते हैं, विटामिन, मिनरल और बहुत सारा हेल्दी फैट होता है और ये सर से लेके पाँव तक हर एक चीज़ को नरिशमेंट देता है। खास करके आपके दिल को, आपके दिमाग को, हड्डियों को, नसों को और मसल्स को बादाम खाने से आप मजबूत बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। रोज़ाना रात भर भीगे हुए सात से दस बादाम अगर छिलका उतार के आप सुबह सुबह खा लें तो इससे आपकी सेहत में चार चांद लग जाएंगे। वैसे बादाम की तासीर भी गर्म होती है, लेकिन अगर पानी में भिगो के इसको खाया जाए तो बारह महीने बिना किसी दिक्कत के आप इसको ले सकते हैं। कोई गर्मी या कोई और प्रॉब्लम आपको फेस करनी नहीं पड़ेगी। दोस्तों, हमारा आज का लास्ट फूड आइटम है मेथी दाना। मेथी दाना खाने के बहुत सारे फायदे होते हैं। इसमें आयरन होता है जो कि खून को बढ़ाता है, ये आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखती है और मर्दों के अंदर टेस्टोस्टेरोन नाम के हार्मोन को बढ़ा देती है। दोस्तों, बढ़ती उम्र में अक्सर मेल्स के अंदर ये हार्मोन जो होता है यानी टेस्टोस्टेरोन कम होने लगता है, जिससे बॉडी में कमजोरी आने लगती है।
मेथी दाने का सेवन करने से आपकी ये कमज़ोरी दूर होती है। रोज़ सुबह सुबह खाली पेट एक से दो टीस्पून मेथी दाना अगर रात को भिगोकर आप खा लेते हैं तो उससे आपको ये सारे फ़ायदे मिलेंगे जो कि अभी मैंने आपको बताए हैं। दोस्तों, मेथी दाने की तासीर जो होती है ये भी गर्म होती है, इसलिए गर्मी में अगर आप इसको लेते हैं तो आधी डोज में लें या फिर इसको ना लें अगर आपकी ज़्यादा ही गर्म प्रकृति है तो। लेकिन सर्दियों के मौसम में आप मेथी दाने को आराम से ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई डायबिटिक पेशेंट हैं और आप डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए दवाइयाँ ले रहे हैं तो इन दवाइयों के साथ भी अगर आप मेथी दाना लेते हैं तो पहले अपने डॉक्टर से इसके लिए आपको पूछ लेना चाहिए, क्योंकि मेथी दाना खाने से कई बार जो है वो ब्लड शुगर ज़्यादा ही कम हो जाती है, आपकी दवाइयों के साथ मिलकर एक सिनर्जिस्टिक इफेक्ट इसका बन जाता है। इसलिए ज़्यादा बेहतर है कि पहले अपने डॉक्टर से एक बार पूछ लें, अगर वो हाँ करें तभी आप मेथी दाना इस्तेमाल करें। लेकिन अगर आप डायबिटिक पेशेंट नहीं हैं तो उस केस में आपको कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अक्सर लोग पूछते हैं कि ड्राई फ्रूट्स को या फिर सीड्स को यानी बीजों को पानी में भिगोकर क्यों खाना चाहिए, ऐसी सलाह क्यों दी जाती है। तो अगर आयुर्वेद के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो आयुर्वेद में हज़ारों साल से माना जाता है कि पानी में भिगोकर खाने से इन सभी चीज़ों का जो फ़ायदा है वो आपको ज़्यादा मिलता है। और अगर हम साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन की बात करें कि भाई साइंस इसके बारे में क्या कहती है, तो सभी जितने भी ड्राई फ्रूट्स होते हैं या सीड्स होते हैं, इनके अंदर दोस्तों फाइटिक एसिड नाम का एक कॉन्स्टिट्यूएंट पाया जाता है, एक कंपोनेंट पाया जाता है। और ये जो फाइटिक एसिड होता है ये इन चीज़ों को ईजिली हमारे पेट में डाइजेस्ट नहीं होने देता है और इन चीज़ों के अंदर जो मौजूद न्यूट्रिएंट्स होते हैं इनके एब्जॉर्प्शन को भी रोक देता है। जब आप इन सीड्स को या इन ड्राई फ्रूट्स को पानी में भिगो देते हैं तो उससे ये फाइटिक एसिड जो है ये न्यूट्रलाइज हो जाता है और इसी वजह से ये चीज़ें एक तो आपके पेट में ईजिली डाइजेस्ट हो जाती हैं और दूसरा फ़ायदा आपको ये मिलता है कि जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनके अंदर वो आपकी बॉडी में ज़्यादा एब्जॉर्ब होते हैं, जिससे इनका फ़ायदा जो है वो बढ़ जाता है। तो जो आयुर्वेद हमारा हज़ारों साल से कहता चला आया है कि पानी में भिगोकर आपको ये सभी चीज़ें खानी चाहिए, अब इस बात को साइंटिफिकली भी प्रूव किया जा चुका है और पूरी तरह से इस बात के ऊपर कोई भी शक और शुबा अब नहीं है। तो दोस्तों, ये हैं वो पांच चीज़ें जिनको अगर आप रेगुलरली अपनी डाइट में शामिल कर लें, इनको इस्तेमाल करते रहें, तो ये ना सिर्फ आपकी बॉडी को नरिशमेंट देती हैं बल्कि आपको फिट, हेल्दी और ज़्यादा लंबे समय तक जवान बने रहने में भी मदद करती हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने आज कुछ ना कुछ नया भी ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल वाले जो बटन होता है उसको भी प्रेस कर दीजिए। और अगर ऑलरेडी आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो जो ज्वाइन वाला बटन होता है नीचे आपको दिख रहा होगा एक बटन जिस पे लिखा होगा ज्वाइन, उस पर भी क्लिक कर दीजिए। उसे क्लिक करके आप हमारे चैनल के पेड मेंबर बन सकते हैं। इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर जितने भी ये लिस्ट में नाम देख रहे हैं आप, ये सब वो लोग हैं जो कि हमारे सब्सक्राइबर्स हैं और जिन्होंने हमारे इस चैनल को ज्वाइन करके मंथली एक छोटी सी रकम देके हमारे इस चैनल को सपोर्ट किया है। आप भी अगर चाहें तो इस लिस्ट में शामिल हो सकते हैं। बस ये ज्वाइन वाला बटन दबाइए और एक मामूली सी रकम देके हमारे चैनल के पेड मेंबर बन जाइए। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.